नए वीडियो अपडेट्स पाने के लिए आज ही सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल, साथ ही हमारा फेसबुक पेज लाइक करना ना भूलिएगा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज के क्लास में हम लोग आर्थिक सर्वेक्षण पे वानिकी और खनिज पे बात करने वाले हैं। तो ये जो है छत्तीसगढ़ का इकोनॉमिक सर्वे का पीडीएफ है, डायरेक्ट हम लोग इसी पे हाईलाइट करके जो इंपॉर्टेंट टॉपिक मैं बताऊंगा वो आपको याद रखने हैं, ठीक है। तो सबसे पहले इसके जो है मुख्य बिंदु देख लेते हैं, उसके बाद हम लोग इसको डिटेल से पढ़ेंगे। तो इसके जो मुख्य बिंदु है यहाँ पे ध्यान देते हैं। राज्य में आरक्षित वन, यहाँ पे हम लोग परसेंट की बात करते हैं तो 43.13 प्रतिशत है, संरक्षित वर्ग 44.22 प्रतिशत है और अवर्गीकृत जो वन है सोलह दशमलव छः पाँच प्रतिशत है। सकल राज्य घरेलू उत्पाद में अगर वानिकी क्षेत्र की अगर भागीदारी की बात किया जाए तो सत्रह अट्ठारह में ये जो है पाँच लाख पैंतालीस हज़ार नौ सौ चालीस लाख अनुमानित है, ठीक है। और यहाँ पे देखिए इसका अगर प्रतिशत हिस्सा अगर बात किया जाए तो सत्रह अठारह में अनुमानित है दो दशमलव पाँच सात प्रतिशत, ठीक है। तो इसको हम लोग अभी नेक्स्ट जो है टेबल में भी अब बात करने वाले हैं, अभी इसके मुख्य बिंदु के रूप में हम लोग यहाँ पे देख रहे हैं। अब बात करते हैं 2016-17 में तो 2500 हेक्टेयर सकल क्षेत्र में वन विकास मंडल द्वारा सागौन रोपण का कार्य प्रस्तावित है और वर्ष 2016-17 में हरियाली प्रसार योजना अंतर्गत दो सौ अट्ठासी दशमलव आठ एक लाख पौधे का रोपण किया गया है तथा वर्ष सत्रह अठारह में 308 लाख पौधे का रोपण का लक्ष्य रखा गया है। तो ये कुछ कुछ जो है इसमें कुछ इंपॉर्टेंट भी हो सकते हैं, ये मुख्य बिंदु की तरह ये जो है हाईलाइटेड किया गया था, इसलिए हम लोग इसको सब पढ़ लिए, ठीक है। अब आगे हम लोग देखते हैं यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट चीज़ है उसी को देखेंगे। तो भारत के कुल भौगोलिक क्षेत्र का तेईस दशमलव तीन आठ प्रतिशत भाग वनाच्छादित है, जबकि छत्तीसगढ़ में वनों का क्षेत्रफल कुल भौगोलिक क्षेत्र का चौवालीस दशमलव दो एक प्रतिशत है। तो ये चीज़ आपको याद रखना है। छत्तीसगढ़ का वन क्षेत्र जो है भारत के चतुर्थ स्थान पर है। तो कई लोगों ने जो है मेरे यूट्यूब वीडियोस में कमेंट करके पूछा था कि छत्तीसगढ़ का जो है स्थान कौन सा स्थान है, तो ये देखिए यहाँ पे चतुर्थ स्थान बताया गया है। तो मैंने भी चतुर्थ स्थान बताया था, तो कुछ लोगों ने कमेंट किया था कि नहीं सर कुछ बुक में तृतीय स्थान दिया गया है। तो कौन से बुक में क्या देता है वो आप कह नहीं सकते, लेकिन ये जो है गवर्नमेंट का पीडीएफ है, तो यहाँ पे अगर चतुर्थ स्थान माना गया है तो आप भी उसको चतुर्थ लीजिएगा, ये जो है डेटा जो है ऑथेंटिक रहता है, ठीक है। अब यहाँ पे बात करते हैं वानिकी क्षेत्र का सकल राज्य घरेलू उत्पाद में भागीदारी, और ये जो है स्थिर भाव दो हज़ार ग्यारह बारह के हिसाब से यहाँ पे बनाया गया है। तो दो हज़ार सोलह सत्रह और सत्रह अठारह इन दो चीज़ में आपको फोकस करना है। हम लोग दो चीज़ में बात करते हैं यहाँ पे, अधिकतर वृद्धि प्रतिशत और हिस्सा का जो है प्रतिशत, तो आपको दोनों यहाँ पे मेंशन दिया गया है। वृद्धि जो है सत्रह अठारह में पॉइंट नाइन फोर है और यहाँ पे जो है हिस्सा जो है प्रतिशत हिस्सा जो है टू पॉइंट फाइव सेवन, ठीक है। तो ये चीज़ आपको याद रखना है, ये इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पे आते हैं, यहाँ पे देखिए चौंतीस वर्ण मंडल जो है छत्तीसगढ़ में है, तो कभी कभी आपको अगर पूछ ही दिया जाए तो इसको आप याद रखिएगा।
बिगड़े वनों का सुधार तो प्रदेश के लगभग तीस प्रतिशत क्षेत्र का घनत्व पॉइंट फोर से कम है तथा इन्हें बिगड़े वनों की श्रेणी में रखा गया है। तो अगर आपको कभी क्वेश्चन पूछ दिया जाए कि छत्तीसगढ़ में जो बिगड़े वन कितने हैं तो ये चीज़ आपको याद रखना है, ठीक है। अब हम लोग आगे स्लाइड में बढ़ते हैं। वन विभाग के अंतर्गत तेरह हज़ार पाँच सौ किलोमीटर लंबी सड़कें हैं जो अंदरूनी क्षेत्रों में पहुँचाने का एकमात्र साधन है। तो चाहो तो आप इसको याद रखिए, इसमें थोड़ा हाईलाइट किया गया था तो ये थोड़ा इंपॉर्टेंट भी हो सकता है, अगर चाहे तो इसको पूछा जा सकता है। अब हम लोग देखेंगे आगे इंपॉर्टेंट चीज़ पढ़ते हैं। छत्तीसगढ़ राज्य वन विकास निगम तो छत्तीसगढ़ राज्य वन विकास निगम मई 2001 में रायपुर क्षेत्र की चार परियोजना मंडल को लेकर अस्तित्व में आया। वर्तमान में आठ परियोजना मंडल है। तो ये आपको याद रखना है कि कितने परियोजना मंडल है, तो आठ परियोजना मंडल है, जिसमें औद्योगिक परियोजना मंडल कोरबा एवं जगदलपुर भी शामिल है। तो ये हो गई परियोजना मंडल की बात। अब देखते हैं हम लोग आगे और क्या क्या चीज़ हम लोग को इम्पोर्टेंट पढ़ने हैं। तो यहाँ पे हम लोग आगे स्लाइड में देखते हैं, ये सारी चीज़ें यहाँ पे बहुत सारी बातें लिखी गई हैं, लेकिन मुझे नहीं लगा कि इतने सारे जो है चीज़ आपको पढ़ना होगा। जो मुझे लगा कि बहुत इंपॉर्टेंट है, हम लोग वही चीज़ पढ़ेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखते हैं, छत्तीसगढ़ राज्य औषधि पादप बोर्ड द्वारा चार राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय मेला प्रदर्शनी में भागीदारी ली गई, जिसमें वन मड़ई मेला 2017 एवं आरोग्य मेला 2017 विशाखापट्टनम प्रमुख है। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है। अब आगे देखते हैं हम लोग कैंपा योजना अंतर्गत। तो यहाँ पे देखिए कैंपा योजना, इसमें बजट और व्यय ये सब यहाँ पे दिया हुआ है, आप चाहो तो इसको याद रख सकते हो। अब यहाँ पे बात करते हैं 1400 हेक्टेयर क्षेत्रफल को औषधि पादप संरक्षित क्षेत्र बनाया गया है। ये जो है योजना, इसके अंतर्गत जो जो मुख्य कार्य किया गया है उस पर हम लोग देखते हैं। तो ये जो है औषधि पादप जो है पौधों की सुरक्षा के लिए है। तो यहाँ पे देखते हैं बोर्ड द्वारा वनों से लगे ग्रामीण क्षेत्रों के युवक युवतियों में औषधि पौधों को पहचानने, उनके वैज्ञानिक नाम तथा जानने, औषधि पौधों के संरक्षण, महत्व एवं विकास हेतु ग्रामीण वनस्पति विशेषज्ञ प्रशिक्षण का प्रतिवर्ष आयोजन किया जाता है। तो ये सारी चीज़ें होती है इसके तहत, और बहुत सारी चीज़ें होती हैं, लेकिन आप चाहो तो पढ़ सकते हो, मुझे नहीं लगता ये इतना इम्पोर्टेंट है। अब आगे हम लोग स्लाइड में देखते हैं लघु वनोपज सहकारी संघ, यहाँ पे देखते हैं। तो लघु वनोपज सहकारी संघ राज्य में वनांचलों के निवासियों द्वारा संग्रहित राष्ट्रीयकृत एवं अराष्ट्रीयकृत वनोत्पादों को उचित मूल्य पर क्रय करता है। तो इसका काम ये हो गया, लघु वनोपज सहकारी संघ का काम हो गया कि ये जो है क्रय करता है वनोपज वनोत्पाद का। अब यहाँ पे प्रमुख वनोत्पाद देख लेते हैं। तो कम से कम आप तेंदू पत्ता का जो है डेटा याद रखिए, अगर पूछा गया तो सिर्फ तेंदू पत्ता का मुझे लगता है पूछा जाएगा। और इसमें बहुत सारे डेटा जो है यहाँ पे लिखा हुआ है, आप स्क्रीनशॉट स्क्रीनशॉट लेकर आप इसमें नोट्स में आप लिख सकते हो। तो बात करते हैं 2016-17 सितंबर तक की। तो यहाँ पे उत्पाद लिखा गया है और यहाँ पे संग्रहण मूल्य लाख में लिखा गया है, ठीक है। तो ये तेंदू पत्ता का डेटा है और ये जो है संग्रहण मूल्य जो है लाख जो है तेंदू पत्ता का डेटा है लाख में।
अब यहाँ पे देखते हैं संघ द्वारा भारत शासन के न्यूनतम समर्थन मूल्य योजना अंतर्गत हर्रा एवं साल बीज का संग्रहण वर्ष 2014-15 से तथा महुआ बीज, इमली, चिरौंजी, गुठली एवं लाख का संग्रहण वर्ष 15-16 से प्रारंभ हुआ है। तो ये जो है समर्थन मूल्य पर जिनकी खरीदी की जाती है उनके, उनका जो है यहाँ पर थोड़ा सा विवरण दिया हुआ है। अब यहाँ पे एक चीज़ और यहाँ पे लिखा गया है कि एक मानक बोरा में पचास हज़ार तेंदू पत्तियाँ होते हैं। अगर पूछा जाए तो ये थोड़ा इंपॉर्टेंट हो सकता है कि एक मानक बोरा में कितने तेंदू पत्तियाँ होते हैं। तो ये जो है आपको याद रखना है पचास हज़ार तेंदू पत्तियाँ। अब हम लोग आगे बात करते हैं और तो वानिकी में जो इम्पोर्टेंट चीज़ें थे वो हम लोग देख लिए। अब बात करते हैं थोड़ा सा खनिज पे, ठीक है। तो यहाँ पे आगे हम लोग का अध्याय नौ खनिज, अब यहाँ पे देखते हैं ऑफिशियल पीडीएफ है, इसी पे ही हम लोग हाईलाइट करके पढ़ रहे हैं। तो इसमें भी तो पहले मुख्य बिंदु देखेंगे और उसके बाद अंदर जो घुस के जो डिटेल में जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं उसमें भी हम लोग आगे पढ़ लेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं मुख्य बिंदु खनिज की। तो 2017-18 में राज्य के सकल घरेलू उत्पाद स्थिर भाव की अगर बात करें तो इसमें खनिज क्षेत्र का योगदान तेईस हज़ार तीन सौ बीस करोड़ अनुमानित है और वर्ष 2016-17 में भारत में उत्पादित खनिज के मूल्य में राज्य का योगदान 9.3 प्रतिशत रहा है, ठीक है। तो ये वर्तमान में भी 9.3 हो गया, यहाँ पे हम लोग पढ़ेंगे। छत्तीसगढ़ राज्य का लगभग छत्तीस परसेंट राजस्व यहाँ से आता है। वर्ष 2016-17 में प्रदेश में तेईस हज़ार सात दो लाख सैंतीस हज़ार सात सौ तीस करोड़ रुपए मूल्य के खनिज का दोहन किया गया, जो कि छत्तीसगढ़ में ये सारी चीज़ें दी गई हैं। यहाँ पे हम लोग जो पढ़े हैं वही चीज़ यहाँ पे लिया गया था। लेकिन वर्ष 2016-17 में अगस्त अंत तक यह हिस्सा लगभग 9.3 प्रतिशत है। तो जो है वर्तमान हिस्सा जो है आपका 9.3 प्रतिशत है, ये याद रखिएगा। अब देखते हैं राजस्व आय 16-17 में चार हज़ार एक सौ इकचालीस करोड़ है। तो ये सारी चीज़ें जो हो गई खनिज की मुख्य बिंदु हो गई। अब आगे हम लोग इसका जो है गहन अध्ययन करेंगे। आगे देखते हैं यहाँ पे, तो यहाँ पे देखते हैं वित्तीय वर्ष 2016-17 में देश के कोयले उत्पादन में छत्तीसगढ़ राज्य का हिस्सा इक्कीस दशमलव एक छः परसेंट, लौह अयस्क का सोलह दशमलव एक सात परसेंट, चूना पत्थर का दस दशमलव एक नौ परसेंट, बॉक्साइट का सात दशमलव नौ दो परसेंट तथा टीन अयस्क का हंड्रेड परसेंट रहा। तो ये चीज़ आपको जो है नोट डाउन करनी है और इसको हम लोग टेबल में भी आगे पढ़ लेंगे। राजस्व आय यहाँ पे करोड़ में दिया हुआ है, तो कुल सोलह सत्रह तक देखें चार हज़ार एक सौ इकचालीस दशमलव चार एक करोड़ है। ये चीज़ जो है करोड़ में दिया हुआ है। आगे देखते हैं हम लोग और क्या क्या दिया है इसके बारे में। तो हम लोग बात करते हैं खनिज के खनन तथा उत्खनन क्षेत्र का सकल राज्य घरेलू उत्पाद में भागीदारी, ठीक है। तो ये जो स्थिर भाव दो हज़ार ग्यारह बारह के हिसाब से तैयार किया गया टेबल है और इसमें देखते हैं दो हज़ार सोलह सत्रह और दो हज़ार सत्रह अठारह। तो हम लोग अभी यहाँ पे फोकस कर लेते हैं दो हज़ार सत्रह अठारह में। इसमें देखते हैं हम लोग दो चीज़ नॉर्मली हम लोग जो देखते हैं वृद्धि प्रतिशत और प्रतिशत हिस्सा। तो ये वृद्धि प्रतिशत की अगर बात किया जाए तो सत्रह अठारह में फाइव पॉइंट वन नाइन पाँच दशमलव एक नौ प्रतिशत और प्रतिशत हिस्सा की अगर बात किया जाए तो दस दशमलव नौ सात प्रतिशत रहा है खनन तथा उत्खनन क्षेत्र का राज्य सकल घरेलू उत्पाद में भागीदारी। अब आगे हम लोग बढ़ते हैं मुख्य खनिज के उत्पादन, ठीक है, मुख्य मुख्य खनिज के उत्पाद जो है छत्तीसगढ़ एवं अखिल अखिल भारत में ये जो डेटा दिया गया है तो वर्ष 2016-17 की बात किया गया यहाँ पे, तो यहाँ पे मुख्य खनिज दिया हुआ है छत्तीसगढ़, भारत और योगदान का परसेंट। तो ये तो रहा 2016-17 की बात। अब हम लोग यहाँ पे पढ़ेंगे 2017-18 का भी दिया हुआ है, ठीक है, तो दोनों का दिया हुआ है। तो आप यहाँ पे लिख सकते हो, यहाँ पे मुख्य खनिज में कोयला, लौह अयस्क, चूना पत्थर, बॉक्साइट और तीन दिया, टीन जो दिया हुआ है। तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा ये सारे चीज़ जो है टन में दिया हुआ है, जो टीन है किलोग्राम में दिया हुआ है, ठीक है। तो ये छत्तीसगढ़ का उत्पादन है, यहाँ पे सारे डेटा दिए हुए, आप स्क्रीनशॉट लेके इसको नोट डाउन कर डालिए। और यहाँ पे जो है भारत का उत्पादन तो आपको उतना याद रखने की ज़रूरत नहीं है। और ये जो योगदान का प्रतिशत है तो भारत में छत्तीसगढ़ का योगदान कितना रहा ये प्रतिशत दर्शाता है। मतलब अगर पूरे भारत में, अखिल भारत में अगर हंड्रेड परसेंट कोयला उत्पादन हुआ है तो उनमें से इक्कीस दशमलव एक छः परसेंट जो है छत्तीसगढ़ का भागीदारी रहा है उसमें, ठीक है। तो ये चीज़ यहाँ पे लिखा गया है, तो इसको आप याद रखिएगा। और इधर मूल्य भी लिखा लिखा गया है, तो मूल्य उतना पूछता नहीं जितना प्रतिशत योगदान पूछा जाता है। तो ये चीज़ सारे इंपॉर्टेंट खनिजों का यहाँ पे लिखा गया है। अगर योग की बात किया जाए तो यहाँ पे सबको मिला के मुख्य खनिज का योग यहाँ पे भी यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है। तो आगे देखते हैं, इसी तरह हम लोग 2017-18 अगस्त 17 तक का देखेंगे तो यहाँ पे सेम चीज़ यहाँ पे लिखा गया है। ये जो है मुख्य खनिज का हो गया उत्पादन, कोयला, लौह अयस्क, चूना, बॉक्साइट, टीन, मतलब जितने भी मुख्य खनिज है उसका जो है छत्तीसगढ़ में उत्पादन, साथ साथ भारत में उत्पादन और छत्तीसगढ़ का कितना प्रतिशत योगदान रहा भारत में अगर देखा जाए तो ये सारे डाटा यहाँ पे लिखा हुआ है। तो इसको क्या एक एक में अगर बताते जाऊँगा तो ये वीडियो लंबा हो जाएगा और ये जो है आपका थोड़ा सा टाइम कंज्यूमिंग हो जाए, इसलिए इसको आप स्क्रीनशॉट कर लीजिए और इसको आप कॉपी में नोट डाउन कर लीजिए। सारी चीज़ यहाँ पे हाईलाइट कर दिया हूँ जो जो इम्पोर्टेंट है। अब आगे बढ़ते हैं हम लोग, यहाँ पे देखते हैं कुल खनिज उत्पादन जो हुआ तो उसमें योगदान हम लोग तो स्टार्टिंग में मुख्य बिंदु में पढ़े तो यहाँ पे भी हम लोग थोड़ा पढ़ लेते हैं। तो योगदान का परसेंट करोड़ में है ये मूल्य, ठीक है। तो 2016-17 में मैंने कि जैसे बताया था कि योगदान जो है नौ दशमलव छः परसेंट और 2017-18 अगस्त तक ये जो है नौ दशमलव तीन परसेंट अभी हो गया है, ठीक है। तो यही चीज़ यहाँ पे जो है हम लोग तालिका में पढ़ लिए। अब आगे देखते हैं और कौन कौन सा मुख्य चीज़ जो है पढ़ने लायक है। गौण खनिज का उत्पादन, तो राज्य में कुल यहाँ पे देखते हैं छः लाख सॉरी अड़सठ हज़ार सात सौ सोलह लाख मूल्य के गौण खनिजों का उत्पादन हुआ, जिसका विवरण ये तालिका में दिया हुआ है। तो तालिका में देखिए 2017-18 उत्पादन आप पढ़ लीजिएगा और मुझे नहीं लगता इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैंने इस किसी चीज़ को हाईलाइट नहीं किया है, अगर फिर भी आप पढ़ना चाहो तो इसको स्क्रीनशॉट लेके आप एक एक चीज़ पढ़ सकते हैं। अब इसके बाद बात करें राष्ट्र राजस्व आय की, तो छत्तीसगढ़ राज्य का राजस्व आय खनिज विभाग का महत्वपूर्ण योगदान रहा। मुख्य खनिज में लगातार वृद्धि हो रही, तो ऐसे चीज़ें भी आजकल पूछ दे रही पूछ दे जा रही है कि किसमें लगातार वृद्धि हो रही है या कमी हो रही है, क्या है, ठीक है। तो ये चीज़ भी आप याद रखिएगा। तो मुख्य खनिज में लगातार वृद्धि हो रही है और 16-17 में मुख्य खनिज से तीन हज़ार इकहत्तर दशमलव आठ नौ करोड़ का आय हुआ, जहां गौण खनिज में इसी अवधि में एक सौ पचासी दशमलव जीरो सात करोड़ का आय हुआ। तो ये चीज़ आप याद रखिएगा। तो यहाँ पे उसी चीज़ को हम लोग जो है राजस्व आय को तालिका में प्रदर्शित किया गया है। तो आप इसमें बहुत सारे खनिजों का जो मुख्य खनिज हैं और साथ साथ गौण खनिजों का जो है विवरण दिया गया है। तो सबको तो याद रखना थोड़ा सा पॉसिबल नहीं होगा, ये सत्रह सोलह सत्रह का डेटा है। आप जैसे कोयला हो गया, लोहा हो गया, लौह अयस्क हो गया, तो इनका जो आप चाहो तो यहाँ पे याद रख सकते हो कि राजस्व आय कितना हुआ है, ठीक है। तो मैंने हाईलाइट कर दिया, आप इसको नोट डाउन कर सकते हो। और कुल राजस्व अगर पूछा जाए तो यहाँ पे आप इसको याद रखिएगा four one four one four seven, ठीक है। तो ये सारी चीज़ यहाँ पे लिखी हुई है। अब यहाँ पे देखते हैं मुख्य एवं गौण खनिजों से राजस्व आय सोलह सत्रह में जो प्रतिशत की बात करें तो चौरानवे प्रतिशत यहाँ पे मुख्य खनिज से होता है और छः परसेंट जो होता है गौण खनिज से होता है, ठीक है, राजस्व आय जो है। अब आगे बढ़ते हैं हम लोग स्लाइड में। छत्तीसगढ़ के मुख्य खनिज भंडार एक चार दो हज़ार तेरह की स्थिति में यहाँ पे खनिज भंडार दिया हुआ है। तो यहाँ पे देख सकते हो आप कोयला, लौह अयस्क, ठीक है, तो मिलियन टन में दिया हुआ है। और देश में कितना भंडार है, छत्तीसगढ़ में कि, कुल कितना भंडार है और देश में छत्तीसगढ़ कितना प्रतिशत है, सारे चीज़ यहाँ पे दिया हुआ है। तो आप जो जो हाईलाइट किया हो कम से कम उसको याद रखिए। कोयला हो गया, लौह अयस्क हो गया, यहाँ पे हीरा हो गया, आप चाहो तो गोल्ड भी याद रख सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे सारे विवरण दिए हुए हैं सारे खनिजों का, आपको जो इम्पोर्टेंट लगे आप याद रख सकते हो, इसको स्क्रीनशॉट ले सकते हो, या जो है मैं पीडीएफ ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूँ, डिस्क्रिप्शन में जो है पीडीएफ का जो है लिंक मैं दिया हुआ हूँ, तो वहाँ से आप भी आप डाउनलोड कर सकते हो। अब देखते हैं मुख्य एवं गौण मुख्य एवं गौण ब्लॉक की ई नीलामी जो हुई है उसके बारे में थोड़ा थोड़ा पढ़ते हैं। वर्ष दो हज़ार सत्रह अठारह हेतु मुख्य खनिज ब्लॉक अंतर्गत लाइमस्टोन एवं बॉक्साइट के तीन ब्लॉक ई ऑक्शन हेतु प्रस्तावित किया गया है, जिनमें से सितंबर 2017 तक खनिज लाइमस्टोन का एक ब्लॉक, तो ये आपको नाम रखना है केसला टू, ठीक है, केसला द्वितीय जिला रायपुर का ऑक्शन रिकॉर्ड बोली छियानवे दशमलव एक पाँच प्रतिशत में सफलतापूर्वक किया गया है और इससे जो है नीलामी से लगभग दस हजार करोड़ करोड़ की अतिरिक्त आय नीलामी मूल्य के रुपए रुपए जो है प्राप्त होगी। इस प्रकार राज्य में सितंबर 2017 तक गौण खनिज के तीन ब्लॉक ई ऑक्शन तथा 105 ब्लॉक ई टेंडर के माध्यम से आवंटित किया गया है। और ठीक है, और यहाँ पे जो है चार सौ पैंतीस दशमलव दो पाँच करोड़ नीलामी मूल्य प्राप्त होने की संभावना है। तो ये सारी चीज़ जो है ई नीलामी आजकल खनिजों को भी किया जा रहा है, वो चीज़ यहाँ पे लिखा हुआ है। अब खनिज ऑनलाइन यहाँ पे देखते हैं तो विभाग द्वारा खनिज आधारित गतिविधियों के वेब बेस्ड समेकित प्रबंधन हेतु तैयार खनिज ऑनलाइन पोर्टल का निर्माण किया गया है। तो इसमें आप क्या कर सकते हैं, पोर्टल में हितग्राहियों को अपने स्थान से ही आवेदन, रॉयल्टी व अन्य भुगतानों पर single click e payment, e permit, e transit, ये सारी सुविधाएँ जो है यहाँ पे इस ऑनलाइन पोर्टल के माध्यम से मिल जाएगी। अब आगे स्लाइड में देखते हैं हम लोग। डीएमएफ अंतर्गत आदर्श ग्रामों का विकास। राज्य में खनन प्रभावित क्षेत्रों के अंतर्गत ऐसे ग्राम जिनके अंतर्गत मुख्य खनिज के खदान स्थित हैं तथा जो ग्राम खदानों के परिक्षेत्र में स्थित है या जहां गौण खनिजों के खदानों से के क्लस्टर हैं, वहां विकास की योजनाओं का समग्र क्रियान्वयन करके उन ग्रामों को आदर्श ग्राम बनाना है। अब तक नौ जिलों में नौ जिलों के छप्पन ऐसे ग्रामों को आदर्श ग्राम के रूप में चिन्हित किया गया है। तो ये जो है एक योजना के तहत इनको आदर्श ग्राम बनाया जा रहा है। अब देखते हैं हम लोग आगे। तो आगे जो हम लोग जो है क्लास में उद्योग के बारे में पढ़ेंगे और आज की जो आर्थिक सर्वेक्षण में हम लोग यहीं तक पढ़ने हैं। तो ठीक है दोस्तों, अगर आपने अभी मैं मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ आप चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको वीडियो टाइम पे मिलते रहे। ठीक है दोस्तों, thank you, good bye.